संक्षिप्त महाभारत के सभा पर्व में शिशुपाल का क्रोध, युधिष्ठिर का समझाना और भीष्म आदि का कथन। उन्नासीवा अध्याय वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मे जी, चेदीराज शिशुपाल भगवान श्री कृष्ण की अग्र पूजा देखकर चिढ़ गया। उसने भरी सभा में भीष्म पिता में और धर्मराज युधिष्ठिर को धिक्कारते हुए श्री कृष्ण को फटकारना शुरू कर दिया। उसने कहा बड़े बड़े महात्माओं और राज ऋषियों के उपस्थित रहते राजा के समान राजोचित पूजा का पात्र कृष्ण नहीं हो सकता। महात्मा पांडवों ने कृष्ण की पूजा करके अपने योग्य काम नहीं किया है। पांडवों, अभी तुम लोग बालक हो, तुम्हें सूक्ष्म धर्म का ज्ञान नहीं है। भीष्म पिता में भी सठिया गए हैं। इनकी दृष्टि दीर्घदर्शनी नहीं रह गई है। भीष्म, तुम्हारे जैसे धर्मात्मा पुरुष भी जब मनमाना काम करने लगते हैं तो जगत में अपमानित होते हैं। कृष्ण राजा नहीं है, फिर ये राजाओं में सम्मान का पात्र कैसे हो सकता है? ये आयु में तो भी तो सबसे वृद्ध नहीं है। इसके पिता वसुदेव अभी जीवित हैं। यदि इसे अपना सच्चा हितैषी और अनुकूल समझकर तुम लोगों ने इसकी पूजा की हो तो क्या ये द्रुपद से बढ़कर है? यदि तुम लोग कृष्ण को आचार्य मानते हो तो भी द्रोणाचार्य की उपस्थिति में इसकी पूजा सर्वथा अनुचित है। ऋत्विक की दृष्टि से भी सबसे पहले विद्या वयोवृद्ध भगवान श्री कृष्ण द्वैपायन की ही पूजा होनी चाहिए थी। युधिष्ठिर इच्छा मृत्यु पुरुष श्रेष्ठ भीष्म पिता में के रहते तुमने कृष्ण का पूजन कैसे किया? शास्त्र पारदर्शी वीर अश्वत्थामा के सामने कृष्ण की पूजा भला किस दृष्टि से उचित हो सकती है? पांडव, राज अधिराज दुर्योधन, भरतवंश के आचार्य महात्मा कृप, किम पुरुषों के आचार्य ध्रुम, पांडु के समान माननीय सर सद्गुण संपन्न भीष्मक को छोड़कर उनकी उपस्थिति में तुमने कृष्ण की पूजा का अनर्थ कैसे कर डाला? ये कृष्ण ऋत्विज्ञ है, न राजा है, न तो आचार्य ही है, फिर तुमने किस कामना से इनकी पूजा की है? यदि तुम्हें कृष्ण की ही अग्र पूजा करनी थी तो इन राजाओं को हम लोगों को बुलाकर इस प्रकार अपमान तो नहीं करना चाहिए था। हम लोग भय, लोभ आदि के कारण तुम्हें कर नहीं देते। हम तो ऐसा समझते हैं कि ये सीधा साधा धर्मात्मा मनुष्य है, ये सम्राट हो जाए तो अच्छा ही है। सो तुम इस गुणहीन कृष्ण की पूजा करके हम लोगों का तिरस्कार कर रहे हो। तुम अचानक ही धर्मात्मा के रूप में प्रख्यात हो गए। तभी तो तुमने इस धर्मच्युत की पूजा करके अपनी बुद्धि का दिवालियापन दिखलाया है।
शिशुपाल ने भगवान श्री कृष्ण की ओर मुँह करके कहा, कृष्ण, मैं मानता हूँ कि पांडव बेचारे डरपोक और तपस्वी हैं। इन्होंने यदि ठीक ठीक नहीं समझा तो तुम्हें तो जना देना चाहिए था कि तुम किस पूजा के अधिकारी हो। यदि कायरता और मूर्खतावश इन्होंने तुम्हारी पूजा कर भी दी तो तुमने अयोग्य होकर उसे स्वीकार क्यों किया? जैसे कुत्ता लोग छिपकर जरा सी घी चाट ले और अपने को धन्य धन्य मानने लगे, वैसे ही तुम ये अयोग्य पूजा स्वीकार करके अपने को बड़ा मान रहे हो। तुम्हारी इस अनुचित पूजा से हम राजाओं का कोई अपमान नहीं होता। ये पांडव तो स्पष्ट रूप से तुम्हारा ही तिरस्कार कर रहे हैं। नपुंसक का ब्याह करना, अंधे को रूप दिखाना, राज्यहीन को राजाओं में बिठा देना, जिस प्रकार अपमान है वैसे ही तुम्हारी ये पूजा भी है। हमने युधिष्ठिर, भीष्म और तुमको देख लिया, तुम सब एक से एक बढ़कर हो। ऐसा कहकर शिशुपाल अपने आसन से उठ खड़ा हुआ और कुछ राजाओं को साथ लेकर वहाँ से जाने के लिए तैयार हो गया। धर्मराज युधिष्ठिर ने तत्क्षण शिशुपाल के पास जाकर समझाते हुए मधुरवाणी से कहा, राजन, आपका कहना उचित नहीं है। कड़वी बात कहना निरर्थक तो है ही, अधर्म भी है। हमारे पिता में भीष्म धर्म का रहस्य न जानते हों, ऐसा नहीं है। आप व्यर्थ उनका तिरस्कार मत कीजिए। देखिए, यहाँ आपसे भी विद्या वयोवृद्ध बहुत से राजा उपस्थित हैं। उन्हें भगवान श्री कृष्ण की पूजा बुरी नहीं मालूम हुई है। आपको भी उन्हीं के समान इसके संबंध में कुछ नहीं कहना चाहिए। चेदी नरेश, पिता में भीष्म ही भगवान श्री कृष्ण के वास्तविक स्वरूप को जानते हैं। श्री कृष्ण के संबंध में उनके जैसा तत्व ज्ञान आपको नहीं है। युधिष्ठिर इस प्रकार कह ही रहे थे कि भीष्म पिता मैंने उन्हें संबोधन करके कहा, धर्मराज, भगवान श्री कृष्ण त्रिलोकी में से सबसे श्रेष्ठ हैं। जो उनकी पूजा को अंगीकार नहीं करता, उनसे अनुनय विनय करना अनुचित है। क्षत्रिय धर्म के अनुसार जो जिसे युद्ध में जीत लेता है, वह उससे श्रेष्ठ माना जाता है। भगवान श्री कृष्ण ने इन उपस्थित राजाओं में से किस पर विजय नहीं प्राप्त की है? एक का भी नाम तो बतलाओ। ये केवल हमारे ही पूज्य हों, ऐसी बात नहीं है। सारा जगत इनकी उपासना करता है। इन्होंने सब पर विजय प्राप्त की हो। इतना ही नहीं, संपूर्ण जगत सर्व आत्मना इन्हीं के आधार पर स्थित है। मैं मानता हूँ कि यहाँ बहुत से गुरुजन और पूज्य उपस्थित हैं, फिर भी पूर्वोक्त कारण से हम भगवान श्री कृष्ण की पूजा कर रहे हैं। भगवान श्री कृष्ण की पूजा का निषेध करने का अधिकार किसी को भी नहीं है।
मैंने अपने विशाल जीवन में बड़े बड़े ज्ञानियों का सत्संग किया है और उनके मुँह से सकल गुणों के आश्रय भगवान श्री कृष्ण के दिव्य गुणों का वर्णन सुना है। यहाँ आए हुए श्रेष्ठ पुरुषों की सम्मति भी मैंने जान ली है। इन्होंने अपने जन्म से लेकर अब तक जितने कर्म किए हैं, उनका मैंने श्रेष्ठ पुरुषों से श्रवण किया है। शिशुपाल, हम लोग केवल स्वार्थवश संबंध के कारण अथवा उपकारी होने से ही भगवान श्री कृष्ण की पूजा नहीं करते। हमारे पूजा करने का कारण तो यह है कि भगवान श्री कृष्ण जगत के समस्त प्राणियों के लिए सुखकारी हैं और समस्त श्रेष्ठ पुरुष उनकी पूजा करते हैं। यहाँ जितने लोग हैं, उन सब की बच्चे बच्चे की परीक्षा हमने ले ली है। यश, शूरता और विजय में कोई भी भगवान श्री कृष्ण के समान नहीं है। ज्ञान और बल दोनों ही दृष्टियों से भगवान श्री कृष्ण से बढ़कर कहीं कोई नहीं है। दान, कौशल, शास्त्र ज्ञान, शूरता, संकोच, कीर्ति, बुद्धि, विनय, लक्ष्मी, धैर्य, तुष्टि और पुष्टि सभी गुण भगवान श्री कृष्ण में नित्य निरंतर निवास करते हैं। परम ज्ञानी श्री कृष्ण हमारे आचार्य, पिता और गुरु हैं। सब लोगों को इसमें हार्दिक सहयोग देना चाहिए था। वे हमारे ऋतिक गुरु, विवाह, स्नातक, राजा, प्रिय, मित्र सब कुछ है। इसलिए हमने उनकी अग्र पूजा की है। भगवान श्री कृष्ण संपूर्ण विश्व की उत्पत्ति एवं प्रलय के स्थान है। उनकी क्रीड़ा के लिए ही सारा जड़ चेतन जगत है। वे ही अव्यक्त प्रकृति हैं और वे ही सनातन करता हैं। जमने मरने वाले समस्त पदार्थों से वे परे हैं। इसलिए सबसे बढ़कर पूजनीय है बुद्धि, मन, महत्व, वायु, तेज, जल, आकाश, पृथ्वी और चारों प्रकार के सब प्राणी भगवान श्री कृष्ण के आधार पर ही स्थित हैं। सूर्य, चंद्रमा, ग्रह, नक्षत्र, दिशा, विदिशा सब के सब श्री कृष्ण में ही स्थित है। जैसे वेदों में अग्निहोत्र, छंदों में गायत्री, मनुष्यों में राजा, नदियों में समुद्र, नक्षत्रों में चंद्रमा, ज्योतिष चक्र में सूर्य, परतों में मेरु और पक्षियों में गरुड़ श्रेष्ठ हैं, वैसे ही त्रिलोकी की उधर मध्यम और अधोलोक रूप त्रिविध गतियों में भगवान श्री कृष्ण ही सर्वश्रेष्ठ हैं। शिशुपाल तो अभी कल का अबोध बालक है। उसे इस बात का ज्ञान नहीं कि भगवान श्री कृष्ण सरदा सर्वत्र सब रूपों में विद्यमान हैं। इसी से वह ऐसा कह रहा है, जो सदाचारी एवं बुद्धिमान पुरुष धर्म का मर्म जानना चाहता है, उसे जैसा धर्म का तत्व ज्ञान होता है, वैसा शिशुपाल को नहीं है। इसे तो कभी सच्ची जिज्ञासा ही नहीं हुई। यहाँ कितने छोटे बड़े राज ऋषि महर्षि उपस्थित हैं। उनमें कौन ऐसा है जो भगवान श्री कृष्ण को पूज्य नहीं मानता और उनकी पूजा नहीं करता? एकमात्र शिशुपाल इस पूजा को बुरा समझता है, वह समझा करे, वह जो ठीक समझे कर सकता है। भीष्म पिता में इतना कहकर चुप हो गए।
अब माद्री नंदन सहदेव ने कहा, भगवान श्री कृष्ण परम पराक्रमी हैं। उनकी मैंने पूजा की है। जिन्हें यह बात सहन नहीं हो रही है, उनके सिर पर मैं लात मारता हूँ। मेरे इतना कहने के बाद जिसको विरोध करना हो वो बोले, मैं उसका वध करूँगा। सभी बुद्धिमान हमारे आचार्य, पिता, गुरु एवं पूजनीय भगवान श्री कृष्ण को पूजा का समर्थन करें। सदैव ने इस प्रकार कहकर ज़ोर से लात पटकी, परंतु उन मानी और बलवान राजाओं से किसी की जीव तक नहीं हिली। आकाश से सदैव के सिर पर पुष्पों की वर्षा होने लगी और अदृश्य रूप से साधु साधु की ध्वनि सुनाई पड़ने लगी। देव ऋषि नारद भी वहीं बैठे थे। उनकी सर्वज्ञता प्रसिद्ध है। उन्होंने सबके सामने बड़े स्पष्ट शब्दों में कहा कि जो लोग कमल नयन भगवान श्री कृष्ण की पूजा नहीं करते, उन्हें ज़िंदा रहने पर भी मुर्दा ही समझना चाहिए। उनके साथ तो कोई बात तक नहीं करनी चाहिए। इसके अनंतर सदैव ने ब्राह्मण और क्षत्रियों की यथावत पूजा की। इस प्रकार पूजा का काम समाप्त हुआ। भगवान श्री कृष्ण की पूजा से शिशुपाल क्रोध के मारे आग बबला हो गया। उनकी आँखें खून उगल रही थी। उसने राजाओं को पुकार कर कहा कि मैं सेनापति बनकर खड़ा हूँ। अब आप लोग किस उधेड़ बुन में पड़े हैं? आइए हम लोग डट कर यादव और पांडवों की सम्मिलित सेना में से भिड़ जाएँ। इस प्रकार शिशुपाल यज्ञ में विघ्न डालने के लिए राजाओं को उत्साहित कर उनसे सलाह करने लगा। उस समय वे लोग क्रोध से तिल मिला रहे थे, चेहरे पर शिकन पड़ गई थी। वे यही सोच रहे थे कि श्री कृष्ण की पूजा और युधिष्ठिर का यज्ञांत अभिषेक न होने पाए। धर्मराज युधिष्ठिर ने देखा कि बहुत से लोग शुद्ध सागर की भांति उमड़कर युद्ध करना चाहते हैं। तब उन्होंने भीष्म पितामह के पास जाकर कहा, पितामह, अब मुझे क्या करना चाहिए? आप यज्ञ के निर्विघ्न समाप्ति और प्रजा के हित का उपाय बतलाइए। तो भीष्म पितामह ने कहा, बेटा, डरने की कोई बात नहीं है। क्या कभी कुत्ता सिंह को मार सकता है? मैंने पहले ही तुम्हारे कर्तव्य का निश्चय कर लिया है। जैसे सिंह के सो जाने पर कुत्ते भौंकते हैं, वैसे ही भगवान श्री कृष्ण के चुप रहने से ही ये चिल्ला रहे हैं। मूर्ख शिशुपाल अनजान में इन राजाओं को यमपुरी भेजना चाहता है। निस्संदेह भगवान श्री कृष्ण शिशुपाल का तेज खींच लेना चाहते हैं। ये जिसको खींच लेना चाहते हैं, उसकी बुद्धि ऐसी हो जाती है। ये सारे जगत के मूल कारण और परले स्थान तुम निश्चिंत रहो। भीष्म पिता में की बात शिशुपाल ने भी सुनी। उसने भीष्म को डांटते हुए कहा, भीष्म, तुम्हें सब राजाओं को धमकाते समय शर्म नहीं आती? अरे बूढ़े होकर अपने कुल को क्यों कलंकित करते हो? मूर्ख और घमंडी कृष्ण की प्रशंसा करते समय तुम्हारी जीभ के सौ टुकड़े क्यों नहीं हो जाते? मूर्ख से मूर्ख भी जिसकी निंदा करता है, उसी ग्वालिये की तुम ज्ञानी होकर क्यों प्रशंसा कर रही हो? यदि इसने बचपन में किसी पक्षी बकासुर, घोड़े केशी, बैल वृषभासुर को मार ही डाला तो क्या हुआ? यह कोई युद्ध के उस्ताद तो नहीं थे। यदि इसने चेतनाहीन छकड़े शकटासुर को पैर मारकर उलट दिया तो क्या चमत्कार हुआ? यदि इसने गोवर्धन पर्वत को सात दिन तक उठा लिया तो कौन सी अलौकिक घटना घट गई? अरे वह तो दीमकों की बाम्बी मात्र है। अवश्य ये सुनकर हमें आश्चर्य हुआ कि पेटू श्री कृष्ण ने गोवर्धन पर बहुत सा अन्न खा लिया। जिस महाबली कंस का नाम नमक खाकर ये पला था, उसी को इसने मार डाला। है ना कृतघ्नता की हद? धर्म ज्ञानी जी, धर्म के अनुसार स्त्री गौ ब्राह्मण और जिसका अन्न खाएँ, जिसके आश्रय में रहें, उसे नहीं मारना चाहिए। जिसने जन्मते ही स्त्री पुत्रा को मार डाला, उसे ही तुम जगतपति बतलाते हो। बुद्धि की बलिहारी है। अजी, तुम्हारे कहने से ये कृष्ण भी अपने को वैसे ही मानने लगेगा। अजी धर्म ध्वजी, तुमने अपने स्वभाव की नीचता के कारण ही पांडवों को ऐसा बना दिया है। तुमने धर्म की आड़ में जो जो कर्म किए हैं, वे क्या कभी किसी ज्ञानी के द्वारा किए जा सकते हैं? काशी नरेश की कन्या अंबा शाल्व को अपना पति बनाना चाहती थी, परंतु तुम उसे बलपूर्वक हर लाए। ये कौन सा धर्म है जी? तुम्हारा ब्रह्मचर्य व्यर्थ है। तुमने नपुंसकता अथवा मूर्खता के कारण ये हट पकड़ रखा है। अब तक तुमने कौन सी उन्नति संपादन की है? हाँ धर्म की बातें तो बढ़ चढ़ कर अवश्य करते हो। सभी लोग जरासंध का आदर करते थे। उन्होंने कृष्ण को दास समझकर ही उसका वध नहीं किया। उनकी हत्या करने में इस कृष्ण ने भीमसेन और अर्जुन के साथ मिलकर जो करतूत की, उसे कौन ठीक समझता है? आश्चर्य तो यह कि तुम्हारी बातों में आकर पांडव भी कर्तव्यच्युत हो रही है। क्यों ना हो तुम्हारे जैसे नपुंसक, पुरुषार्थहीन और बूढ़े जब सम्मति देने वाले हों, तब ऐसा होना ही चाहिए। शिशुपाल की रुखी और कठोर बातें सुनकर प्रतापी भीमसेन क्रोध से तिलमिला उठे। सबने देखा कि भीमसेन परलेकालीन काल के समान दांत पीस रहे हैं। वे क्रोध में आकर शिशुपाल पर टूटना ही चाहते थे कि माँ बाबू भीष्म ने उन्हें रोक दिया। इतना सब होने पर भी शिशुपाल टस से मस नहीं हुआ। वह डटा ही रहा। उसने हंसकर कहा, भीष्म, छोड़ दो छोड़ दो इसे। अभी अभी सब लोग देखेंगे कि यह मेरे क्रोध की आग में पतंगे की बाती भस्म हो रहा है।
भीष्म पितामह ने शिशुपाल की बात की ओर कोई ध्यान नहीं दिया। वे भीमसेन को समझाने लगे। भीष्म पितामह ने कहा, भीमसेन, ये शिशुपाल जब चेदी राज के वंश में पैदा हुआ, तब इसके तीन नेत्र थे और चार भुजाएँ थी। पैदा होते ही एक गधों के समान रैंकने चिल्लाने लगा था। सगे संबंधी इसकी यह दशा देखकर डर गए और इसके त्याग का विचार करने लगे। माता पिता मंत्री आदि का एक ही विचार देखकर आकाशवाणी हुई, राजन, तुम्हारा यह पुत्र बड़ा श्रीमान और बली होगा। इससे डरो मत, निश्चिंत होकर इसका पालन करो। माता ये सुनकर प्रेम में पग गई। उसने हाथ जोड़कर कहा, जिसने मेरे पुत्र के संबंध में यह भविष्यवाणी की है, वह चाहे कोई भी हो, स्वयं भगवान, देवता अथवा अन्य। मैं उसे प्रणाम करती हूँ और उससे इतना और जानना चाहती हूँ कि मेरे पुत्र की मृत्यु किसके हाथ होगी। आकाशवाणी ने दोबारा कहा, जिसकी गोद में जाने पर तुम्हारे पुत्र की दो अधिक बुझाएँ गिर पड़े और जिसे देखने मात्र से तीसरा नेत्र लुप्त हो जाए, उसी के हाथों इसकी मृत्यु होगी। उस समय इस विचित्र शिशु का समाचार सुनकर पृथ्वी के अधिकांश राजा इसे देखने के लिए आए थे। चेदी राज ने सबका यथोचित सत्कार करके बालक शिशुपाल को सबकी गोद में रखा। परंतु ना अधिक भुजाएँ गिरी और ना तो तीसरा नेत्र लुप्त हुआ। भगवान श्री कृष्ण और महाबली बलराम भी अपनी बुआ से मिलने और उनके लड़के को देखने के लिए चेदीपुरी में आए। प्रणाम, आशीर्वाद और कुशल मंगल के पश्चात स्वागत सत्कार हुआ। अनंतर बुआ ने अपने भतीजे श्री कृष्ण की गोद में प्रेम से अपना बालक रख दिया। उसी समय उसकी अधिक दो बुझाएँ गिर गई और तीसरा नेत्र गायब हो गया। शिशुपाल की माता व्याकुल एवं भयभीत होकर श्री कृष्ण से कहने लगी, श्री कृष्ण, मैं तुमसे डर गई हूँ। तुम आर्तों को आश्वासन और भयभीतों को अभय देते हो, इसलिए मुझे एक वर दो। तुम मेरी ओर देखकर शिशुपाल के सारे अपराध क्षमा कर देना। बस मैं केवल इतना ही वर मांगती हूँ। श्री कृष्ण ने कहा, बुआ जी, तुम शोक मत करो। मैं तुम्हारे पुत्र के ऐसे सौ अपराध भी क्षमा कर दूँगा, जिसके बदले इसे मार डालना चाहिए। भीमसेन, इसी से कुल कलंक शिशुपाल ने आज भरी सभा में मेरा तिरस्कार किया है। भला और किस राजा की ऐसी हिम्मत है जो इस प्रकार मेरा अपमान कर सके? ये कुल कलंक अब काल के गाल में है। इस समय ये मूर्ख हम लोगों को कुछ ना समझकर सिंह के समान दहाड़ रहा है, परंतु इसे पता नहीं कि कुछ ही क्षण में श्री कृष्ण अपने इस तेज को ले लेना चाहते हैं।
भीष्म की बात शिशुपाल से सही नहीं गई, वह क्रोध में जल कर कहने लगा, भीष्म, तुम भाट के समान बार बार जिसका गुणगान कर रही हो, वह कृष्ण क्यों नहीं मुझ पर अपना प्रभाव दिखलाता? हम तो निश्चय ही उससे द्वेष करते हैं, यदि तुम्हारी आदत ही प्रशंसा करने की है तो दूसरों की प्रशंसा क्यों नहीं करते? दर्दराज वाहनी की स्तुति करो, जिसके जन्मते ही पृथ्वी कांप उठी थी। अंग बंग अधिपति करण, महारथी द्रोण और अश्वत्थामा, इनकी भरपेट स्तुति कर लो। क्या तुम्हें प्रशंसा करने के लिए कोई मिलता ही नहीं? तुम अपने मन से भी भोजपति कंस के चरवाहे दुरात्मा श्री कृष्ण को ही सब मानकर, सब कुछ मानकर बातें बघार रही हो। वास्तव में इन राजाओं की दया से ही तुम जी रही हो। ये चाहें तो अभी तुम्हारे प्राण लेने, सचमुच तुम बहुत ही खोटे हो। भीष्म पितामह ने कहा, शिशुपाल तो कहता है कि मैं राजाओं की दया से जीवित हूँ, परंतु इन राजाओं को तृण के बराबर भी नहीं समझता। हमने जिन श्री कृष्ण की पूजा की है, वे सबके सामने ही बैठे हैं, जो मरने के लिए उतावले हो रहे हों, वे चक्र गदाधारी श्री कृष्ण को युद्ध के लिए ललकारते क्यों नहीं? मैं दावे के साथ कहता हूँ कि उनको ललकारने वाला रणभूमि में धाराशाही होगा और उसे उन्हीं के शीर में स्थान मिलेगा। शिशुपाल जोश में आकर श्री कृष्ण की ओर रुख करके बोला, कृष्ण, मैं तुम्हें ललकारता हूँ। आओ मुझसे भिड़ जाओ, मैं पांडवों के साथ तुम्हें यमपुरी भेज दूँ। पांडवों ने मूर्खतावश तुम्हारे जैसे दास, मूर्ख और अयोग्य की पूजा की ही तुम लोगों का वध ही उचित है। शिशुकाल की बात समाप्त होने पर भगवान श्री कृष्ण ने बड़ी गंभीरता से मधुर शब्दों में कहा, राजाओ, ये हम लोगों का संबंधी है, फिर भी हमसे बड़ी शत्रुता रखता है। इसने हम यदुवंशियों का सत्यानाश करने में कोई कोर कसर नहीं की। इस दुरात्मा ने मेरे प्राग ज्योतिषपुर चले जाने पर बिना किसी अपराध के ही द्वारकापुरी जला देने की चेष्टा की। जिस समय भोजराज रैवतक पर्वत पर विहार करने के लिए गए हुए थे, इसने उनके सभी साथियों को मार डाला अथवा बांधकर अपना राजधानी में ले गया। जब मेरे पिता अश्वमेध यज्ञ कर रहे थे, तब इस पाप आत्मा ने उसमें विघ्न डालने के लिए यज्ञ अश्व को पकड़ लिया था। यदुवंशी तपस्वी बभ्रु की पत्नी जिस समय सौवीर देश के लिए जा रही थी, ये उन्हें देखकर मोहित हो गया और बलपूर्वक हर ले गया। इसकी मेरी बहन भद्रा करुषराज के लिए तपस्या कर रही थी, परंतु इसने छल से रूप बदलकर उसे हर लिया।
ये सब देख सुनकर मुझे बड़ा कष्ट होता है, परंतु अपनी बुआ की बात मानकर मैं अब तक सहता रहा। आज ये दुष्ट आप लोगों के सामने ही विद्यमान है। यहाँ इसने भरी सभा में मेरे प्रति जैसा व्यवहार किया है, वह आप लोग देख ही रहे हैं। इससे आप लोग समझ सकते हैं कि आप लोगों की अनुपस्थिति में इसने क्या क्या किया होगा। आज इसने इस आदरणीय राज समाज के बीच में घमंडवश जो दुर्व्यवहार किया है, उसे मैं कदापि सहन नहीं कर सकता। भगवान श्री कृष्ण इस प्रकार कह ही रहे थे कि शिशुपाल उठकर खड़ा हो गया और ठठा कर हंसने लगा। उसने कहा, कृष्ण, यदि मुझे सौ बार गरज हो तो मेरी बात सुन और सह, ना गरज हो तो चाहे कर ले। तेरे क्रोध या प्रसन्नता से ना मेरी कुछ हानि होगी, ना तो लाभ। जिस समय शिशुपाल इस प्रकार कह रहा था, उसी समय भगवान श्री कृष्ण ने चक्र का स्मरण किया। स्मरण करते न करते चक्र उनके हाथ में चमकने लगा। भगवान श्री कृष्ण ने ऊँचे स्वर से कहा, नरपतियों, मैंने इसे अब तक जो क्षमा किया था, इसका कारण यह था कि मैंने इसकी माता की प्रार्थना से इसके सौ अपराध क्षमा करने की बात स्वीकार कर ली थी। अब मेरे वचन के अनुसार संख्या पूरी हो गई, इसलिए आप लोगों के सामने ही इसका सिर धड़ से अलग किए देता हूँ। भगवान श्री कृष्ण ने यह कहकर बिना विलंब उसी चक्र से शिशुपाल का सिर काट डाला और सब लोगों के देखते देखते ही वह वज्रविद्ध पर्वत के समान धाराशाही हो गया। उस समय राजाओं ने देखा कि शिशुपाल के शीर से सूर्य के समान प्रकाशमान एक श्रेष्ठ ज्योति निकली। उसने जगत वंदित कमल लोचन भगवान श्री कृष्ण को प्रणाम किया और लोगों के देखते ही देखते वह उनमें समा गई। वह अद्भुत घटना देखकर उपस्थित जनता आकर्षचकित हो गई। सभी एक स्वर में भगवान श्री कृष्ण की प्रशंसा करने लगे। धर्मराज युधिष्ठिर की आज्ञा से भीमसेन आदि ने तत्काल उनके प्रेत संस्कार का प्रबंध किया। तदंतर राजा युधिष्ठिर ने सभी नरपतियों के साथ शिशुपाल के पुत्र का चेदी राज पर अभिषेक कर दिया। उन्नासीवा अस्सीवा अध्याय समाप्त।